नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है Paint Brush से करें या फिर roller से करें। देखिए, जब भी हम पेंट करवाते हैं अपने घर या फिर ऑफिस में, तो आपके मन में कंफ्यूजन तो रहती ही होगी कि Paint Brush से करवाएं या फिर roller से करवाएं। पर वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह दोनों ही टूल्स हैं जो कि पेंटिंग के काम में आते हैं। इसका मतलब आप पेंट दोनों में से किसी से भी करवा सकते हैं, चाहे तो Paint Brush से करवा लीजिए या फिर roller से करवा लीजिए। पर कुछ टेक्निकल पॉइंट्स हैं जो आपको किसी भी और वीडियो में नहीं मिलने वाले, ना ही किसी वेबसाइट और ना ही वह किसी ब्लॉग पर मिलने वाले हैं, जो मैं आपको इसमें बताऊंगा। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि ब्रश और roller कितने तरह के आते हैं। तो हमारे साथ बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम ब्रश की बात कर लेते हैं। जैसा कि आपको पता भी है, ब्रश का यूज़ हम काफ़ी समय से करते आ रहे हैं, या यूं कह लीजिए दशकों से ब्रश का यूज़ करते आ रहे हैं। पेंटर द्वारा जिन ब्रशेस का यूज़ किया जाता है वे हाई क्वालिटी नायलॉन फिलामेंट से बने होते हैं। यह पाँच इंच, चार इंच, तीन इंच, दो इंच और एक इंच डिफरेंट साइजेस में आते हैं। अगर आप इंटीरियर या एक्सटीरियर में पेंट कर रहे हैं तो आप दोनों ही जगहों पर ब्रश का यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई ऐसी ऑप्शनल वाली बात नहीं है कि paint roller से ही करवाना है या फिर Paint Brush से ही करवाना है। आप दोनों में किसी से भी पेंट करवा सकते हैं। इन दोनों के ही कुछ एडवांटेजेस और कुछ डिसएडवांटेजेस हैं। यह समझने के लिए सबसे पहले ब्रश से शुरू करते हैं। देखिए, जब भी आप ब्रश से पेंट करते हैं तो पेंटिंग के दौरान आपको ब्रश को पेंट बकेट में बहुत जल्दी जल्दी बार बार डिप करना पड़ता है। ऐसा इसलिए क्योंकि एक बार में ब्रश बहुत छोटा एरिया कवर करता है, जो इसका डिसएडवांटेज है। दूसरा डिसएडवांटेज ये है कि आप जब भी ब्रश से पेंट करते हैं तो आपको ब्रश के निशान वॉल्स पर देखने को मिलते हैं। इसमें आपको स्मूथ सरफेस देखने को नहीं मिलता। तीसरा डिसएडवांटेज ये है कि जब भी आप ब्रश से पेंट करवाते हैं तो कई बार ब्रश के धागे निकलकर पेंट के साथ दीवार पर ही चिपक जाते हैं, जो पेंट सूखने के बाद आपको दीवार पर दिखते हैं। वैसे तो ये ब्रश की क्वालिटी पर डिपेंड करता है, पर मैंने ऐसा कई जगह देखा है कि ब्रश से पेंट करने के बाद थोड़ा सा कहीं ना कहीं ऐसा छूट ही जाता है। नेक्स्ट is paint brush से करना है या फिर roller से, यह इस बात पर निर्भर करता है कि आप पेंट किस क्वालिटी का ले रहे हैं। अगर आप अपने घर में नॉर्मल पेंट्स करवा रहे हैं, जैसे डिस्टेम्पर करवा रहे हैं या फिर चूने वाला पेंट करवा रहे हैं या स्नोसम करवा रहे हैं, तो उसे आप ब्रश से करवा सकते हैं, क्योंकि ब्रश इकोनॉमिकल होते हैं, कम प्राइस में आते हैं। ब्रश रिकमेंड करने का दूसरा रीज़न यह भी है कि आप लो क्वालिटी पेंट का यूज़ शायद इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आपको बहुत अच्छी क्वालिटी नहीं चाहिए होगी, जैसे parking, lift, shaft, store room आदि में बहुत अच्छी फिनिश नहीं चाहिए होती है।
शायद इसलिए इन जगहों पर डिस्टेम्पर, स्नोसेम आदि लो बजट पेंट का यूज़ किया जाता है। इन सभी जगहों पर आप ब्रश का यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सेकंड थिंग is, अगर आप इंटीरियर में पेंट करवा रहे हैं या फिर लग्जरी हाउस, बंगलो या अपार्टमेंट में पेंट करवा रहे हैं तो आपको roller का ही यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इन जगहों पर आप प्रीमियम और लग्जरी क्वालिटी पेंट का यूज़ करते हैं और roller से पेंट करने पर स्मूथ फिनिश आती है। अगर एक जगह आपने roller से पेंट किया है और एक जगह ब्रश से, तो आप दोनों को कंपेयर करना एक बार, तो दोनों में आपको ज़मीन आसमान का अंतर दिखेगा। तो यह roller का एक एडवांटेज है। दूसरा एडवांटेज ये है कि roller का कवरेज एरिया ज़्यादा होता है। फॉर एग्जांपल, पेंट करने के लिए आपने एक बार roller डिप किया बकेट में, तो वॉल पर पेंट अप्लाई एक बड़े एरिया में होगा, क्योंकि roller जो है अपने अंदर पेंट को रिटेन कर लेता है। लगभग एक बार में तीस से चालीस स्क्वायर फीट एरिया कवर करता है। इसमें आपको roller को बहुत जल्दी जल्दी डिप करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। roller के साइजेस की बात करें तो roller नौ इंच, सात इंच, छः इंच, पाँच इंच, चार इंच आदि साइजेस के मिलते हैं। इवन दो और तीन इंच के roller आपको एजिस और कॉर्नर्स को पेंट करने के लिए मिल जाते हैं। तो अब समझ गए होंगे roller का यूज़ आपको उस जगह करना है जहां आप लग्जरी एमल्शन, रॉयल एमल्शन या फिर प्रीमियम एमल्शन जैसे एक्सपेंसिव पेंट का यूज़ कर रहे हैं, ताकि आपको स्मूथ फिनिश मिले और हल्का roller के दाने का टेक्सचर दिखे। और ब्रश का यूज़ वहां करना है जहां आप लो बजट पेंट जैसे डिस्टेम्पर, स्नोसेम आदि का यूज़ कर रहे हैं। पर इस वीडियो में देखिए, पेंटर जो है हमारा पहले ब्रश से पेंट कर रहा है और उसके तुरंत बाद roller से कर रहा है। ऐसे करने का क्या कारण है? ऐसा पेंटर इसलिए कर रहा है क्योंकि Paint Brush से थिक पेंट की लेयर लगती है, दीवार पर मोटा पेंट लगता है, जबकि roller से अगर हम थिक पेंट लगाते हैं तो पेंट टपकने लगता है। इससे बचने के लिए पेंटर क्या कर रहा है, पहले ब्रश से थिक पेंट लगा रहा है, उसके बाद roller से उसे स्मूथ कर रहा है, जिससे ब्रश का निशान भी नहीं आएगा और स्मूथ फिनिश भी मिलेगी। तो यह एक अच्छी टेक्निक है जिसका इस्तेमाल आप भी कर सकते हैं। देखिए, ब्रश तो एक ही तरह का आता है जो हाई क्वालिटी फिलामेंट से बने होते हैं, बस साइजेस डिफरेंट होते हैं, जैसे पाँच इंच, चार इंच, तीन इंच, दो इंच, एक इंच एटसेट्रा। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से इन ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे बड़े एरिया में पाँच इंच और चार इंच का ब्रश यूज़ किया जाता है और एज और कॉर्नर्स पर तीन इंच और दो इंच छोटे ब्रश का यूज़ किया जाता है। पर roller जो है वह दो तरह के आते हैं, एक धागे वाला roller होता है और एक फोम वाला roller होता है।
धागे वाले roller को हम फेल्ट roller भी कहते हैं और फोम वाले roller को हम स्पॉन्ज roller भी कहते हैं। फेल्ट roller को आपको उस जगह यूज़ करना चाहिए जिस दीवार में अंड्यूलेशंस हैं, जैसे घर की बाहरी दीवार हो गई या फिर आप डायरेक्ट प्लास्टर्ड वॉल पर पेंट कर रहे हैं। फेल्ट roller को आप इंटीरियर वॉल को भी पेंट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं अगर वॉल्स पर अंड्यूलेशंस हैं और आपकी वॉल पर पुट्टी का बेस बना हुआ है और मीडियम क्वालिटी प्लास्टिक पेंट का यूज़ कर रहे हैं। फॉर्म roller का यूज़ आपको इंटीरियर्स में करना है जहां आपका लग्जरी इमल्शन या रॉयल इमल्शन होना है और दीवार में कोई अंड्यूलेशंस भी नहीं है, एक प्रॉपर पी ओ पी और चौक मिट्टी का बेस बना हुआ है, वॉल एकदम स्मूथ है, तो इस जगह फॉर्म roller का यूज़ करना है। अगर वॉल स्मूथ नहीं है, अंड्यूलेशंस हैं, पुरानी दीवारें हैं, रीपेंट कर रहे हैं तो फेल्ट roller का ही यूज़ करें, क्योंकि अगर आप अनड्यूलेटेड वॉल पर फॉर्म roller का यूज़ करेंगे तो roller ऊपर नीची सतह पर ठीक से पेंट नहीं कर पाएगा और कहीं ना कहीं पैचेस भी दिखेंगे। जबकि फेल्ट roller क्या होता है, मोटा होता है, उसमें नौ एम एम गहराई तक धागा होता है जो ऊपर नीचे अनड्यूलेटेड वॉल पर भी पेंट को आराम से अप्लाई कर देता है और फिनिश आपको स्मूथ ही मिलेगी। ऐसा नहीं है अगर आप फेल्ट roller का यूज़ कर रहे हैं तो फिनिश स्मूथ नहीं मिलेगी, दोनों में ही फिनिश आपको स्मूथ ही मिलेगी, बस थोड़ा सा अंतर देखने को मिलेगा। फॉर्म roller का फिनिश जो होगा उससे roller की बारीक टेक्सचर देखने को मिलेगा और फेल्ट में थोड़ा बड़ा टेक्सचर देखने को मिलेगा। मुझे लगता है अब आपको समझ में आ गया होगा आपको ब्रश का यूज़ करना है या फिर roller का। कुछ अच्छे ब्रशेस और roller के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, वहां जाकर भी आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimensions.